बहुत मेहनत करने के बाद, बहुत उपाय कर लेने के बाद भी आपकी परेशानियाँ खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। ओम नमः शिवाय, जय भोलेनाथ। दोस्तों, आप सबको पता है कि प्रदोष का बहुत ही प्यारा दिन आ गया है। अगर आपके जीवन में बहुत सारी परेशानियां हैं और बहुत सारे व्रत कर लिए, बहुत उपाय कर लिए, लेकिन आपकी परेशानियां खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही हैं, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। पूज्य गुरुजी के शास्त्रोचित उपायों को अच्छे से बताऊंगी मैं आज आपको। बस आपको अपनी उंगली से ओम बनाना होगा, बस थोड़ा सा विधि से बनाना है, अलग-अलग चीज़ों से बनाना है। कैसे करना है वह मैं आपको बताती हूँ। बस पहले मैं आपको बता दूँ, इस पूरी वीडियो में हम प्रदोष काल में और प्रदोष पे करने वाले चार उपायों के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि बहुत ही सुंदर उपाय हैं और आपको ज़रूर करने चाहिए। ऐसे आसान उपाय पंडित जी ही बता सकते हैं। पहले उपाय की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहला उपाय करेंगे शहद से। आज के समय में ना लोगों को ना बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगा है, बच्चों पे पढ़ाई का इतना प्रेशर है, काम का बहुत प्रेशर है, एक अजीब सी भागदौड़ की ज़िंदगी हो गई है, जिसमें क्या होता है कि कुछ लोग तो उस गुस्से को, प्रेशर को कंट्रोल कर लेते हैं, कुछ लोग नहीं कर पाते हैं, तो उनको बहुत गुस्सा आता है, खींचने लग जाते हैं। ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, आपको लेना है शहद। ज़रूरी नहीं है कि आपको शहद ज़्यादा ही लेना है, थोड़ा सा शहद एक छोटी सी कटोरी में लेना है। शहद को लेकर जाना है अब आपको महादेव के शिवलिंग के पास। जो व्यक्ति गुस्सा करता है और क्रोध करता है, यदि वह जा सकता है तो बहुत ही अच्छा है, और यदि वह नहीं जा सकता है या नहीं जा पा रहा है या नहीं जा रहा है तो कोई बात नहीं है, उसका नाम और गोत्र बोलना और नॉर्थ की तरफ, उत्तर की तरफ मुंह करके शिव जी की पूजा करनी है। किस तरह से करनी है कि हाटकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए और उस व्यक्ति का नाम जिसको गुस्सा आता है उसका नाम और उसका गोत्र मन में बोलकर और हाटकेश्वर महादेव का नाम लेकर पूरा शहद आपको शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है। बाद में जो जो शहद शिवलिंग से ऊपर से नीचे गिर रहा है उसके ऊपर आपको तीन उंगलियां, जिनसे हम त्रिकुंड बनाते हैं, उन तीन उंगलियों से ओम बनाना है। और उसके बाद उसमें से थोड़ा सा शहद जो शिवलिंग पे चढ़ा हुआ है आपको उसी कटोरी में थोड़ा सा बिल्कुल लेके आना है। और उसके बाद तांबे के कलश से पानी लेकर के शिव जी के ऊपर से उसको चढ़ा देना है।
जो शहद लिया था ना हमने शिव जी के ओम से, उस शहद को लेकर के घर आना है। और जो व्यक्ति गुस्सा करता है या बच्चा गुस्सा करता है उसके मस्तक पे बिंदी के फॉर्म में हमको या चंदन के फॉर्म में हमको उसको लगाना है। अब आप देखेंगे कि उसी दिन से उसके क्रोध में, उसके हट में आपको उसी दिन से अंतर नज़र आने लग जाएगा दोस्तों।
अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय की तरफ। दूसरे उपाय की तरफ बढ़ने से पहले आप ये जान लें कि उससे क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, क्या-क्या फ़ायदे हैं। देखो, आप ये सोच रहे हो कि मेरी इच्छा पूरी नहीं हो रही है, मुझे बहुत परेशानी आ रही है, शायद महादेव ही मुझसे नाराज़ हैं, तो यदि आप ये उपाय करेंगे तो आपको निश्चित फ़ायदा होगा। आपको क्या करना है, गिन करके पांच बेलपत्र लेने हैं। पांच नहीं होंगे तो तीन भी चलेंगे। और क्या लेना है, और लेना है आपको लाल चंदन। लाल चंदन मतलब ऐसे ही नहीं घोल लेना है कि कटोरी ली, पानी डाला, बस लगा दिया। आपको छोटी सी कटोरी में लाल चंदन लेना है और अपनी उंगली से थोड़ा सा पानी डाल के उसको अच्छे से घिसना है। अच्छे से मतलब एक बहुत ही स्मूथ पेस्ट बन जाए। उसके बाद या तो उंगली से या फिर जो बेलपत्र होता है ना, उसके नीचे की जो डंडी होती है, उससे आपको जो बेलपत्र की, एक बेलपत्र में तीन पत्ती होती हैं, तो तीनों ही पत्तियों पर आपको ओम या ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, यदि वो भी नहीं तो एक एक बिंदी आपको लगानी है। इसी तरह से आपको, आपके पास अगर तीन बेलपत्र हैं तो तीन और पांच बेलपत्र हैं तो पांच, उनको सबको लेके जाना है आपको शिव मंदिर। दोस्तों, ये तो आप सबको पता ही है कि महादेव का पूरा परिवार शिवलिंग पर ही रहता है। अब क्या करना है आपको, नॉर्थ दिशा में मंदिर में जाकर के नॉर्थ दिशा में मुंह करके, उत्तर दिशा में मुंह करके आपको बैठना है। और जो बेलपत्र आप लेके गए थे उसको पहले बेलपत्र को उठाना है और उसको अशोक सुंदरी वाले स्थान पे रखना है। रखना है मतलब छोड़ देना नहीं है, उसको टच कराना है और टच कराने के बाद उसको वहाँ से उठाना है। उसके बाद उसे आपको जो कटी भाग होता है ना शिवलिंग पर, जो माता पार्वती का हस्त कमल होता है, वहाँ पे रखना है। अब वहाँ से रखना है, जैसे आपने अशोक सुंदरी पे रखा था के भाग पर, वहाँ से उठाया था, उसी प्रकार से वहाँ से भी आपको टच करा के उठाना है। और उसके बाद आपको आपके मन में जो मनोकामना है उसे बोलते हुए भोलेनाथ से बोलना है कि भाई मेरी जो परेशानियां हैं, जो भी कष्ट हैं आपकी, वो बोलिए और उनसे प्रार्थना करते हुए उनको दूर करने की और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहते हुए शिवलिंग के ऊपर उनको चढ़ा देना है। ये ये ही सेम प्रोसेस आपको दूसरे बेलपत्र के साथ करना है और ये ही सेम प्रोसेस आपको तीसरे के साथ करना है। आप पांच लाए हो तो पांचों के साथ करना है। उसके बाद आपको तांबे के कलश से पानी लेकर के उस पे शिवलिंग के ऊपर से चढ़ा देना है।
ये हुए हमारे दोनों उपाय। तीसरे उपाय को करने से पहले समझो कि उसके बेनिफिट क्या-क्या हैं। आप बहुत दिनों से यदि परेशान चल रहे हैं, मतलब आपके घर में बहुत लड़ाइयाँ हो रही हैं, आपकी इच्छाएं पूरी नहीं हो रही हैं, आपके घर में धन की कमी है, जितनी मेहनत करते हैं उसका उतना लाभ नहीं होते हैं, जो आप एक्सपेक्ट करते हो उससे कम आपको मिलता है, तो ऐसे में आपको क्या करना है, प्रदोष वाले दिन आपको, जैसे कि प्रदोष के दिन लाल चंदन का दोस्तों बहुत ही महत्व होता है। अच्छा, तीसरे उपाय को करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब आपको क्या करना है कि लाल चंदन को लेकर के उसी तरह से जैसे हमने पहले घोला था, एकदम से पेस्ट बनाया था, वैसे ही पेस्ट बनाना है और वो हमें थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा में लेके जाना है। थोड़ी ज़्यादा मतलब ऐसे नहीं है बहुत ज़्यादा, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जिस मंदिर में जा रहे हो वहाँ कितनी बड़ी शिवलिंग है, ठीक है ना। तो आपको चंदन को घोल के लेके जाना है और पूरे शिवलिंग पर अच्छे से आपको उसको लगा देना है, जितना आपके पास जैसे आप लेके गए हो पूरा का पूरा चंदन। अब क्या करना है आपको कि जो चंदन आपने शिवजी से थोड़ा सा कटोरी में लिया था ना, उस चंदन को लेके आपको जाना है बेल पत्र जो होता है उसके पेड़ के पास में। अब वो आपके घर पर हो तो आप घर पर भी जा सकते हो दोस्तों, और यदि वो आपके घर नहीं है बाहर है तो आप बाहर भी जा सकते हो। और वहाँ पे आपको बेलपत्र के पेड़ जो है वहाँ पर आपको ओम लिखना है और ओम लिखने के बाद आपको वहाँ पे बेलपत्र चढ़ाना है और शिवजी को प्रणाम करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए आप उससे प्रार्थना करें। जो भी आपके कष्ट हैं, जो भी परेशानियां हैं, आपके पास धन की कमी है, आपके घर में लड़ाई झगड़े हैं, या जो मेहनत करते उतना नहीं मिलता है, या कोई आपके काम को आगे नहीं बढ़ने देता है, आपके व्यापार में बाधा आ रही है, जो भी है, आप उन सबको दूर करने की शिवजी से प्रार्थना करते हुए आप अपने घर आ जाइए। आपको निश्चित ही उस दिन से बहुत फ़ायदा होने लग जाएगा दोस्तों। ये बढ़ते हैं हमारे चौथे उपाय की तरफ। चौथा उपाय है, उसके बेनिफिट्स हैं आपको धन संपत्ति के लिए, प्रॉस्पर्टी के लिए, आपके घर में कलेश हैं, कलह है, जो भी है उसके लिए, या बच्चों में झगड़ा होता है, पढ़ाई में मन नहीं लगता है, अशांति है, इन सब के लिए। और बहुत ही यूनिक उपाय बताया है गुरुजी ने इस बार। दोस्तों आपको क्या लेना है, आपने आंकड़े के सफ़ेद फूल देखे हैं, एक लाल होते हैं, बहुत ही आसानी से रोड साइड मिल जाते हैं, वो आपने देखे होंगे, गुच्छे में होते हैं, लाल जो आंकड़े के फूल होते हैं। आपको क्या करना है कि पांच फूलों का गुच्छा लेना है, पांच का, और जल का कलश लेना है। अब आपको कहाँ जाना है? बेलपत्र के पेड़ के नीचे। वो आपके घर भी हो सकता है और बाहर भी, जहाँ भी आप जाना चाहते हैं वहाँ भी हो सकता है। अब आपको क्या करना है, बेलपत्र के पेड़ के नीचे बैठना है और जो जड़ वाला हिस्सा होता है ना, वहाँ पे आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहते हुए वो जो आप आंकड़े के फूलों का गुच्छा लेके गए थे उसको वहाँ पे चढ़ाना है। चढ़ाने के बाद जो आप कलश में तांबे के में पानी लेके गए हो ना, उसमें से आपको एक ही, ऐसा नहीं है एक ही बार में पूरा कलश नहीं, आपको थोड़ा थोड़ा करके पांच बार, गिनती से पांच बार आपको वो जल आंकड़े के पेड़, आंकड़े के फूल से होता हुआ पेड़ पे चढ़ाना है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का पाठ करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहते हुए उसी कलश से पांच बार जल चढ़ाना है और उसके बाद आपको उस बेल के पेड़ की सात परिक्रमाएं देनी है। सात परिक्रमाएं देने के बाद आपको शिव जी से प्रार्थना करनी है, आपकी जो भी मनोकामना है उसकी पूर्ति कर, पूर्ति के लिए। दोस्तों उसके बाद आपको उस आंकड़े के जो फूल आप लेके गए थे उसको छोड़ के नहीं आना है, उसको उठा के अपने घर लेके आना है और जहाँ आप पूजा करते हो, जो आपका मंदिर है, वहाँ पर आपको उसको रख देना है। आपको निश्चित ही उसी दिन से आपको महसूस होने लग जाएगा कि आपके घर का एनवायरनमेंट कितना चेंज हो गया है, आपका मानसिक लेवल कितना चेंज हो गया है, आपके आसपास की जो ऊर्जाएं हैं वो आपके लिए पॉजिटिव होती चली जाएंगी और आपके काम बनते चले जाएंगे। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट सेक्शन में जय भोलेनाथ ज़रूर कहिएगा। जय भोलेनाथ, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।